भाई लोग सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमको यहाँ पर इस ऐप पे ऑनलाइन घर बैठे पूरे यहाँ पर दो लाख रुपए का loan अप्रूव किया गया है। अगर मैं यहाँ से चाहूंगा तो इस ऐप पे मिनिमम जो है पांच हजार रुपए से लेके मैक्सिमम दो लाख रुपए तक loan apply कर पाऊंगा और अपने loan पे मैक्सिमम यहाँ पर छत्तीस महीने तक ईएमआई करवा पाऊंगा। तुरंत हमको यहाँ पर loan मिल जाएगा ऐप पे। तो अगर आपको घर बैठे loan apply करना है, आपको पैसे की जरूरत है, तो आप एक काम करना, ये वीडियो आप जो है पूरी देख लेना। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही कमाल का ऐप जो है बताऊंगा, जिस ऐप पे आप जो है घर बैठे loan apply कर पाओगे। तुरंत इस पे आपको loan मिल जाएगा, पैसे मिल जाएंगे, जिसका ईएमआई आप जो है पेमेंट करते रहना। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो आप एक काम करना, सबसे पहले आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में loan apply करने का लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके पूरा डिटेल अपना डाल के आप जो है इस ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप का नाम है iifl loan। इस ऐप को डाउनलोड करके ओपन कर लेना अगर आपको loan apply करना है घर बैठे तो, ठीक है। अब भाई लोग जैसे ही आप जो है ऐप को डाउनलोड करके ओपन करोगे, ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, अपना एक यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के नीचे चले आना। यहाँ पर आप जो है वेरीफाई पे टैप कर देना। फिर आपके मोबाइल नंबर पे एक यहाँ पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद सबसे पहले आपको इस ऐप पे अपना एक जो है एमपिन सेट करना होगा। वही वाला एमपिन डालोगे तो आप यहाँ पर ऐप पे लॉगिन कर पाओगे। तो आप एक काम करना, यहाँ पर एमपिन डाल के नीचे से कंटिन्यू पे टैप करना। फिर से एक बार और जो है एमपिन डाल के कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपका एमपिन यहाँ पर सेटअप हो जाएगा। फिर आप एक काम करना, आप जो है आपकी सारी परमिशन यहाँ पर वन बाय वन जो है अलाउ कर देना। इसके लिए नीचे चले आना, ग्रांट परमिशन पे क्लिक करके वन बाय वन आप जो है आपकी सारी परमिशन यहाँ पर अलाउ कर देना। अब भाई लोग जैसे ही आप जो है परमिशन अलाउ कर दोगे, आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना पर्सनल डिटेल यहाँ पर डालने का। तो आप एक काम करना, अपना पूरा डिटेल आप यहाँ पर डाल देना। सबसे पहले अपना पूरा नाम जो आपके आधार कार्ड पैन कार्ड पे होगा, फिर अपना एक जो है ईमेल आईडी, दोनों चीज आप यहाँ पर डाल के नीचे से कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ऐप यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर ऐप पे कौन सा loan apply करना चाहते हो वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। इस ऐप पे आप जो है काफी तरह का loan apply कर पाओगे। जैसे कि पहला आप यहाँ पर गोल्ड loan apply कर पाओगे, बिजनेस loan apply कर पाओगे, होम loan apply कर पाओगे, personal loan apply कर पाओगे। तो आपको कौन सा loan apply करना है उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। मैं आपको इस वीडियो में personal loan जो है अप्लाई करके दिखाता हूं। इसके लिए आप एक काम करना, personal loan पे टैप कर देना। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन पूरा यहाँ पर डालने का। अगर आपको यहाँ से loan apply करना है तो, तो आप एक काम करना, अपना पूरा डिटेल वन बाय वन आप जो है डाल देना, बिल्कुल सही सही डालना, गलती मत करना एक भी, ठीक है। सबसे पहले अपने पैन कार्ड का पूरा नंबर डाल देना, फिर अपना एक जो है ईमेल आईडी, अपना डेट ऑफ बर्थ जो आपके पैन कार्ड आधार कार्ड पे होगा, फिर नीचे आओगे अपने एरिया का पिन कोड जो आपके एड्रेस पे होगा, ठीक है, पूरा पिन कोड यहाँ पर डाल के नीचे आना, अपना जेंडर सेलेक्ट करके पूरा डिटेल डाल के आप जो है नेक्स्ट कर देना।
अब भाई लोग नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आपका loan यहाँ पर अप्रूव होके आ जाएगा। मैं आपको यहाँ पर ऐप पे ओनली जो है पांच हजार का loan apply करके दिखाऊंगा। वैसे तो loan हमको यहाँ पर अप टू दो लाख रुपए तक मिल रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको ओनली पांच हजार रुपए का loan apply करके दिखाऊंगा। पांच हजार हम यहाँ से loan अमाउंट सेलेक्ट कर लेंगे और अपना ईएमआई चूज कर लेना। फिर आपका ईएमआई आपको मिल जाएगा, मंथली कितना आपका ईएमआई होगा सब कुछ चेक कर लेना। नीचे आओगे आपको आपके loan की पूरी डिटेल मिल जाएगी, कितना loan apply कर रहे हो, आपके loan पे कितना आपका प्रोसेसिंग फीस लग रहा है, जीएसटी लग रहा है, प्री ईएमआई चार्ज लग रहा है, सब कुछ आप यहाँ पर चेक कर लेना। टोटल loan इतना पैसा आपको मिलेगा अगर आप जो है इतने का loan apply करोगे तो। सब कुछ चेक कर लेना। अगर आपको loan apply करना है तो आप एक काम करना, यहाँ पर टैप कर देना अप्लाई फॉर loan ओनली, यहीं पर क्लिक कर देना। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ और जो है डिटेल डालना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको क्लिक करके loan का रीजन सेलेक्ट करना होगा, किस वजह से आप यहाँ पर loan apply कर रहे हो, loan लेने का आपका रीजन क्या है, ठीक है, वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट करके नीचे से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना और जो है डिटेल डालना होगा कि आपका एजुकेशन लेवल क्या है, आपने कितना जो है पढ़ाई लिखाई किया है, वो चीज आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। अपने फादर का पूरा नाम डाल देना, अपना मैरिटल स्टेटस आप जो है सेलेक्ट कर लेना, सिंगल हो मैरिड हो क्या हो, वो चीज क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। फिर नीचे आओगे अपना ऑक्यूपेशन बता देना, क्या चीज आप जो है करते हो, यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट करके बता देना। फिर नीचे से आप जो है डिटेल डाल के सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपको एक काम करना होगा, अपना आधार कार्ड यूज करके अपना डिजी लॉकर से केवाईसी करना होगा। तो आप एक काम करना, नीचे चले आना, यहाँ पर टैप करके अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल के ये वाला कैप्चा यहाँ पर डाल के आप जो है नेक्स्ट करना। फिर आपके आधार कार्ड पे जो आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर यहाँ पर आपने डिजी लॉकर पे जो अपना एमपिन बनाया होगा वो वाला एमपिन आप यहाँ पर डाल के कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आप एक काम करना, इसको अलाउ कर देना, तुरंत आपका केवाईसी यहाँ पर चेक किया जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लेना, फिर आपका केवाईसी यहाँ पर हो जाएगा। हो सकता है आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाए अपने पैन कार्ड को वेरीफाई करवाने का, तो आप जो है करवा लेना, अदरवाइज आप यहाँ पर वेट कर लेना, ठीक है। वेट करने के बाद आपको एक काम करना होगा, ऐप पे अपना एक जो है सेल्फी क्लिक करके अपलोड करना होगा। इसको अलाउ करके आप जो है कैमरे पे क्लिक करके सेल्फी जो है क्लिक करके अपलोड कर देना। फिर आप एक काम करना, सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपका पूरा एड्रेस आ जाएगा, सब कुछ चेक कर लेना। अगर सही होगा तो नीचे से बस आपको कंटिन्यू पे टैप कर देना है, आपका loan यहाँ पर आ जाएगा फाइनल कि इतना आप जो है loan apply कर रहे हो, इतना आपका ईएमआई होगा, इतने दिन के लिए होगा, इतना इंटरेस्ट होगा, सब कुछ चेक कर लेना। अगर आपको loan चाहिए तो जस्ट आप यहाँ पर टैप कर देना एग्री पे। एग्री पे टैप करोगे अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने का पेज ओपन हो जाएगा। अपने बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डाल के सबमिट कर देना। फिर अपना अकाउंट नंबर सब कुछ यहाँ पर डाल के आप जो है सबमिट कर देना। loan आपका ऐप पे अप्लाई हो जाएगा। loan का पैसा यहाँ पर आने में ओनली आपके बैंक अकाउंट पे 24 से 48 घंटे का टाइम लगेगा। यहाँ पर सबमिट करोगे, बस आप जो है ई साइन कंप्लीट कर लेना, ई मैंडेट कंप्लीट कर लेना अपने डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से, बस आपका loan अप्लाई हो जाएगा, आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएगा, ठीक है। तो भाई लोग ऐसे करके आप जो है इस ऐप पे घर बैठे अपना loan apply कर पाओगे। मैंने आपको लाइव जो है इस ऐप पे loan apply करने का प्रोसेस करके दिखा दिया। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो यार हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको Telegram Channel पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूँ। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको अर्निंग करना है, पैसे कमाने हैं तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।